स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। चलिए आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ गणित का मॉडल पेपर। तो देखिए ये मॉडल पेपर है जो मैं करवा रहा हूँ एक्सीलेंट की deskwork से। तो एक्सीलेंट की deskwork में क्या है, पाँच मॉडल पेपर दिए हैं, जिसमें से पहला मॉडल पेपर है जो हल किया हुआ है। तो देखिए मैं यहाँ पर दूसरा मॉडल पेपर करवा रहा हूँ। तो देखिए हम दूसरे मॉडल पेपर का सॉल्यूशन करते हैं। तो ये पहला प्रश्न दिया है ए इंटू बी बराबर बी इंटू ए में कौन सा नियम है। तो इसमें कौन सा नियम लगा हुआ है ये हमें करना है। और ये वैकल्पिक प्रश्न है जिसमें ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर सही है वो हमें भरना है। तो देखिए साहचर्य नियम दिया है। तो साहचर्य नियम में क्या होता है कि कोई भी तीन संख्याएँ जोड़ में होती है तो क्या करना है कि उनकी दो संख्याओं को पहले जोड़ो फिर तीसरी को जोड़ो, या पहले वाली को बाद में जोड़ो और दूसरी व तीसरी को पहले जोड़ दो, तो भी उनका आंसर क्या होता है, बराबर होता है। तो ये साहचर्य नियम होता है। संवर्त नियम है जो योग पर लागू होता है कि दो संख्याओं का योग हमेशा पूर्णांक होता है, तो उसको संवर्त नियम कहते हैं। और प्रतिलोम है जो क्या होता है, उल्टा। प्रतिलोम का अर्थ होता है उल्टा, और ये प्रतिलोम गुणात्मक प्रतिलोम और योज्य प्रतिलोम होता है। फिर देखिए ये नियम है क्रम विनिमय नियम, जिसमें इन संख्याओं का क्या किया गया है, क्रम बदला गया है कि ए को बी से गुणा किया बराबर में बी को ए से गुणा किया, तो इनका गुणा करने पर हमेशा आंसर समान आता है। तो ये क्रम विनिमय नियम है, इसमें दे ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर देखिए अगला प्रश्न है हमारा, संख्या चौसठ की घनमूल संख्या होगी। घनमूल का मतलब होता है कि इसका क्या निकालना है, कौन सी संख्या है जिसकी तीन घात करने पर चौसठ आता है। तो देखिए चौसठ की घनमूल क्या है और चौसठ है जो क्या है, एक घन संख्या है। तो चौसठ किसका घन है, तो चौसठ है हमारा चार का घन, कि चार को हम चार से गुणा करने पर सोलह आता है और सोलह को चार से गुणा करने पर क्या हो जाता है, चौसठ आता है। तो चौसठ का घनमूल हो जाएगा चार और चार का घन है जो हो जाएगा चौसठ। फिर देखिए तीसरा प्रश्न दिया है हमें कि रुपये आठ सौ चालीस अंकित मूल्य वाली एक वस्तु रुपये सात सौ चौदह में बेची जाती है। बट्टा और बट्टा प्रतिशत कितना है, बट्टा का मतलब क्या होता है, छूट होता है। तो चलिए अब इस प्रश्न को हम क्या करते हैं, हल करते हैं रफ कार्य में। तो देखिए क्या हो जाएगा, ये हमें अंकित मूल्य दिया है आठ सौ चालीस और इसको बेचा कितने कितने में है, सात सौ चौदह में। तो हमें छूट कितनी मिली है, तो ये घटाएँगे हम तो क्या हो जाएगा, जीरो में से चार जाएगा नहीं, दस में से चार गए छः, यहाँ रहेगा तीन में से एक गया पीछे दो, और ये हो जाएगा आठ में से सात गए एक सौ छब्बीस रुपये की हमें क्या मिली है, छूट मिली है। अब देखिए ये छूट हमें किस पर मिली है, तो ये छूट मिली है हमें अंकित मूल्य पर। तो छूट का प्रतिशत ज्ञात करने के लिए हम क्या लिखेंगे, छूट बट्टे अंकित मूल्य गुणा प्रतिशत का मतलब होता है सौ से गुणा करना। तो ये जीरो से जीरो कट जाएगा। अब इसमें देखो इक्कीस का भाग जाएगा इक्कीस चौके चौरासी और इक्कीस छः एक सौ छब्बीस। अब दो का भाग जाएगा इसमें दो बार, छः में जाएगा तीन बार, दो का भाग दो में एक बार, दस में जाएगा पाँच बार। अब ऊपर क्या रहा, तीन गुणे पाँच, तो पाँच इंटू तीन कितना हो जाएगा पंद्रह, ये आ जाएगा प्रतिशत में। तो एक सौ छब्बीस रुपये की छूट मिली और प्रतिशत में ये है पंद्रह प्रतिशत। तो देखिए एक सौ छब्बीस रुपये और पंद्रह प्रतिशत बे ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। फिर देखिए अगला चौथा प्रश्न है कि यदि पाँच बट्टे तीन बराबर एक्स बट्टे छः हो तो एक्स का मान है। तो एक्स का हमें मान ज्ञात करना है, बराबर में ये दिया है, तो इसको भी देखिए हल करते हैं रफ कार्य में। तो क्या हो जाएगा पाँच बट्टे तीन बराबर में एक्स बट्टे छः। अब ये छः है जो क्या है एक्स के साथ भाग में है, इसको इधर भेजेंगे तो ये पाँच बट्टे तीन के साथ किसमें आ जाएगा, गुणे में आ जाएगा। अब बराबर में रहेगा एक्स। अब देखिए तीन का भाग छः में जाएगा दो बार, अब पाँच को दो से गुणा करेंगे हम तो कितना आ जाएगा दस, तो एक्स का मान आ जाएगा दस। तो देखिए दस है जो ऑप्शन नंबर बी में है, तो ये बे सही हो जाएगा। फिर है हमारा निम्न में से कौन सा x plus दो एक्स माइनस दो का गुणनफल है। तो देखिए इन दोनों का क्या करना हमें गुणा करना। तो इसमें क्या है एक सर्वसमिका भी लगती है कि ए प्लस बी और ए माइनस बी, कोई भी दो समान संख्या आपस में गुणा में है, एक बार प्लस है एक बार माइनस है, तो क्या होता है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो यहाँ x plus दो एक्स माइनस दो, तो इसमें सर्वसमिका ये लगेगी, ए की जगह x आया बी की जगह दो आया, तो x का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर होता है चार। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी सही। फिर देखिए छठा प्रश्न है आयत के विकर्ण होते हैं। तो देखिए ये आयत की आकृति है, आयत में आमने सामने की भुजाएं हैं जो लंबाई में बराबर होती है, और आयत के विकर्ण भी क्या होता है लंबाई में बराबर होता है, लंबाई में समान होते हैं। तो ये आ जाएगा कि ये लंबाई में आयत के विकर्ण है जो समान होते हैं। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं सातवां। देखिए अगला सातवां प्रश्न है कि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे संख्या इक्यासी को भाग करने पर पूर्ण घन प्राप्त हो जाए। हमें क्या करना है, एक पूर्ण घन संख्या प्राप्त करनी है। तो देखिए हम पहले इक्यासी के क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड मतलब इसके टुकड़े करेंगे। तो इक्यासी के अंदर सबसे पहले तीन का भाग जाएगा सत्ताईस बार, फिर सत्ताईस में और तीन का भाग जाएगा नौ बार, फिर नौ में तीन का भाग जाएगा और तीन बार, और तीन का भाग तीन में एक बार। तो अब देखिए इक्यासी के ये अभाज्य गुणनखंड हो गई तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, चार बार तीन आया। लेकिन आपको पता है घनमूल में क्या होता है कि किसी भी संख्या की घात तीन होती है तो वो क्या होता है, उसका घन प्राप्त होता है। तो ये हमें इक्यासी से क्या करना है, एक पूर्ण घन प्राप्त करना है। तो हमें यहाँ कितनी रखनी है, तीन की घात तीन रखनी है। यहाँ कितनी आई है, तीन की घात चार, तीन है जो चार बार आया। तो हम क्या करेंगे, एक तीन को काट देंगे। काटने का मतलब तीन से हम इसको भाग लगाएंगे तो एक तीन से एक तीन कट जाएगा और हमारा तीन की घात तीन प्राप्त हो जाएगी। और तीन की घात तीन का मान होता है सत्ताईस। तो अब हमें सत्ताईस प्राप्त होगा जो एक पूर्ण घन संख्या है। और इक्यासी में हमने किसका भाग दिया, इक्यासी के ये टुकड़े हैं और इन टुकड़ों में तीन का भाग दिया। तो क्या लिखेंगे कि इक्यासी में तीन से भाग लगाने पर, तीन से भाग देने पर पर पूर्ण घन संख्या प्राप्त होती है, पूर्ण घन प्राप्त होता है, ये हो जाएगा। फिर देखिए अगला प्रश्न, आठवां प्रश्न है, व्यंजक चार पी की घात तीन एवं माइनस तीन पी का गुणनफल क्या होगा। तो देखिए इन व्यंजकों का क्या करना हमें गुणा करना है। तो देखिए चार पी की घात तीन गुणे में क्या हो जाएगा, माइनस तीन पी। अब देखिए ये संख्या प्लस की है और ये माइनस की है, तो प्लस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस गुणे माइनस बराबर होता है माइनस। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस। फिर चार इंटू तीन, पहले चिन्हों का गुणा करना है फिर संख्याओं का गुणा करना है। तो चार इंटू तीन, चार तीय हो जाएगा बारह। फिर p into p, sorry p की घात तीन इंटू पी। तो कोई भी दो समान संख्याएं अगर गुणे में होती है और उनकी घातें अलग अलग है तो क्या होती है, उनकी घातें जुड़ जाती है। तो यहाँ p है दोनों जगह गुणे में और घातें क्या है, अलग अलग है। तो p की घात तीन और यहाँ कुछ नहीं है तो एक घात मानी जाती है। तो तीन और एक घात कितनी हो जाएगी, p की घात चार, ये हो जाएगा। फिर देखिए अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न है हमारा आकृति में माप x ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, इस आकृति में ये x कोण दिया है, इसकी माप हमें ज्ञात करनी है और बाकी वाली तीनों कोणों की माप दी गई है। लेकिन देखिए ये तीनों कोण क्या है, इस आकृति के बाहर की ओर बने हैं और बाहर की ओर बने कोणों को हमेशा क्या कहते हैं, बाह्य कोण। तो देखिए एक बहुभुज के बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है, तो ये बहुभुज के बाह्य कोणों का योग हमेशा 360 डिग्री होता है, ठीक है ना। तो बहुभुज के बाह्य कोणों का योग बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ डिग्री। तो इस बहुभुज के ये चतुर्भुज बना हुआ है तो इसकी चारों कोणों का योग, चारों बाह्य कोणों का योग कितना होगा? तीन सौ साठ। अब देखिए चारों कोणों का योग करते हैं हम, तो देखिए क्या है, एक सौ दस प्लस पचास प्लस नब्बे प्लस ये कोण है जो एक्स है, बराबर में तीन सौ साठ डिग्री। अब इन तीनों को हम जोड़ेंगे, फिर ये इधर प्लस के उधर जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे। तो देखिए एक सौ दस और नब्बे जोड़ेंगे तो दो सौ हो जाएगा, और दो सौ में पचास जोड़ेंगे तो दो सौ पचास डिग्री हो जाएगा। प्लस में रहेगा हमारा कोण x बराबर तीन सौ साठ डिग्री। अब ये कोण x इधर रहेगा, ये दो सौ पचास इधर प्लस का है, उधर जाएगा तो किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो ये कोण x बराबर क्या आ जाएगा, तीन सौ साठ में से दो सौ पचास घटाएंगे हम तो ये पीछे रहेगा एक सौ दस डिग्री। तो ये कोण x की माप है जो एक सौ दस डिग्री आ जाएगी। फिर देखिए अगला प्रश्न है हमारा दसवां, किसी समचतुर्भुज के विकर्ण सात दशमलव पाँच सेमी व बारह सेमी है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इसमें आपको समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र आना चाहिए। तो देखिए समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, ये लीजिए, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बट्टे दो गुणा विकर्णों का गुणनफल या विकर्णों का गुणा। तो ये एक बट्टे दो इंटू विकर्णों का गुणा। अब क्या कीजिए, इनको एक बट्टे दो और विकर्णों से गुणा कर दीजिए। तो ये एक बट्टे दो गुणा विकर्ण क्या है, सात दशमलव पाँच गुणा बारह। तो इसका हम दशमलव हटाएंगे या ऐसे ही रख दो, दो का भाग दो में एक बार, बारह में कितनी बार जाएगा, छः बार। अब यहाँ रहा एक गुणा सात दशमलव पाँच गुणा कितना हो गया, छः। अब इनको गुणा करो तो एक को कोई भी संख्या से गुणा करते तो वही संख्या आती है, और सात दशमलव पाँच को क्या कर लो, छः से गुणा कर लीजिए। तो पाँच छः तीस का जीरो हासिल तीन, छः सात बयालीस और तीन कितना हो जाएगा, पैंतालीस। अब पॉइंट के पीछे एक संख्या है तो पॉइंट के पीछे ये संख्या रखेंगे तो ये हो जाएगा पैंतालीस दशमलव जीरो, या इसको हम पैंतालीस भी लिख सकते हैं क्योंकि दशमलव में जीरो है तो इसका कोई महत्व नहीं है। यह आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अगला ग्यारहवा प्रश्न देखिए ग्यारहवां प्रश्न है, यदि आपके पास तीन हरे त्रिज्यीय खंड, एक नीला त्रिज्यीय खंड तथा एक लाल त्रिज्यीय खंड वाला एक घूमने वाला पहिया है तो एक हरा त्रिज्यीय खंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? ऐसा त्रिज्यीय खंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है जो नीला न हो? तो इसके अंदर आपको क्या किया गया है, दो प्रश्न पूछे गए हैं। तो दो प्रश्न देखिए, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, कुल त्रिज्यीय खंड। तो ये हो जाएगा कुल त्रिज्यीय खंड। कुल त्रिज्यीय खंड कितने हैं, जिनको कुल परिणाम भी कहते हैं, प्रायिकता के अंदर कुल परिणाम भी कहते हैं। तो कुल परिणाम कितने हैं, तीन हैं जो हरे हैं, एक नीला है और एक त्रिज्यीय खंड कैसा है, लाल है। तो ये तीन और एक चार और एक पांच त्रिज्यीय खंड हो गए टोटल। अब इसमें से क्या कहा गया है कि त्रिज्यीय खंड वाला एक घूमने वाला पहिया है, एक पहिया है जो घूम रहा है, तो इसमें एक हरा त्रिज्यीय खंड प्राप्त करने की प्रायिकता। तो देखिए हरा त्रिज्यीय खंड कितने हैं, हरे त्रिज्यीय खंड, तो हरे त्रिज्यीय खंड कितने हैं संख्या में, एक है सिर्फ। और प्रायिकता क्या होती है, तो प्रायिकता को ज्ञात करने का सूत्र होता है कि प्रायिकता बराबर संभावित परिणाम बट्टे कुल परिणाम होता है कि संभावना कितनी है किसी भी संख्या के आने की या किसी भी वस्तु के आने की, बट्टे में होता है कुल परिणाम। तो कुल त्रिज्यीय खंड हमारे पास कितने हैं, तो हरे त्रिज्यीय खंड प्राप्त होने की प्रायिकता कितनी हो जाएगी, एक बट्टे पाँच। कि हरे त्रिज्यीय खंड कितने आए हैं, एक है, तो इनके आने की संभावना कितनी होगी, एक। और कुल परिणाम या कुल त्रिज्यीय खंड कितने हैं, पाँच, तो बट्टे में कुल त्रिज्यीय खंड एक बटे सॉरी हरे त्रिज्यीय खंड आने की प्रायिकता एक बट्टे पाँच हो जाएगी। अब देखिए वापस क्या पूछा है कि जो त्रिज्यीय खंड नीला न हो उसके आने की प्रायिकता, तो जो नीला नहीं होगा तो बाकी वाले सारे हो सकते हैं। इसमें देखिए एक नीला नहीं आएगा तो इसमें लाल भी आ सकता है और हरा भी आ सकता है। तो नीला न हो की प्रायिकता, तो नीला न हो की प्रायिकता बराबर क्या हो जाएगा, नीला के अलावा वाले कोई भी आ सकते हैं। तो नीला के अलावा कितने हैं, तीन हरे और एक लाल, तो इनके आने की संभावना कितनी है, चार, और कुल परिणाम कितने हैं, पाँच। तो नीला नहीं आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, चार बट्टे पाँच हो जाएगी। फिर देखिए अगला बारहवां प्रश्न, तो देखिए बारहवां प्रश्न के अंदर तो देखिए बारहवें प्रश्न के अंदर क्या कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़कर सत्य या असत्य में से उपयुक्त पर निशान लगाइए कि सत्य या असत्य पर निशान लगाइए। कौन सा कथन सत्य है तो सत्य पर निशान लगाओ, असत्य है तो असत्य पर निशान लगाइए। तो क्या दिया है कि तीन ए प्लस पच्चीस बराबर बी दो में बी का मान पाँच है। तो देखिए इसको कैसे हल करना है कि इसको जोड़ करना है, और ये है जो कथन है जो आपके सोलहवें प्रश्नावली से आए, जो संख्याओं के साथ खेलना वाली प्रश्नावली है उसका नाम है संख्याओं के साथ खेलना। तो उस प्रश्नावली से ये सवाल आए हैं, कथन आए हैं, और इनको देखिए कैसे हल करेंगे। तो इनको आप पहले इस तरीके से लिखिए रफ कार्य में, फिर इनको हल करेंगे। तो देखिए तीन ए प्लस में पच्चीस और इनका आंसर जो दिया है बी दो। तो देखिए अब इसमें क्या करेंगे हम कि पाँच में हम कितना जोड़े तो दो आ जाता है, तो पाँच में हम क्या करेंगे, दो तो आएगा नहीं जोड़ने पर, तो ज़्यादा जोड़ेंगे तो बारह आ जाएगा, ठीक है ना। तो पाँच में सात जोड़ेंगे तो यहाँ एक का मान क्या होगा, सात। तो सात और पाँच कितना हो जाएगा, बारह। बारह का दो हासिल लगेगी एक, तीन और दो कितना होगा पाँच, पाँच और एक ही हासिल वाला कितना हो जाएगा छः। तो बी की जगह हमारा आंसर आएगा छः। तो इसमें क्या दिया है, बी का मान पाँच दिया है, तो ये क्या है, कथन असत्य है, तो इसमें असत्य पर राइट का निशान लगाना है। फिर अगला दिया है चार ए प्लस अंठानवे बराबर सी बी तीन में सी का मान एक है। तो देखिए इसको हल करते हैं कि ये ए और आठ जोड़ेंगे तो तीन तो होगा नहीं, तो आठ में हम पाँच जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा। तो यहाँ कितना रखेंगे, ए का मान पाँच, तो आठ और पाँच तेरह का तीन हासिल हो जाएगा एक, चार और एक होगा पाँच, पाँच और नौ हो जाएगा हमारा चौदह। तो इसमें देखो सी की जगह क्या आ रहा है, एक, तो ये बोल रहा है सी का मान एक है, तो हाँ ये सत्य है। फिर देखिए अगला है एक, एक ए इंटू ए बराबर नौ ए में ए का मान है जो छः है। तो देखिए इसमें हल करते हैं एक ए और गुणे में ए और बटे में भी क्या दिया है, सॉरी नीचे ए दिया है। तो यहाँ एक लेंगे तो एक इंटू एक एक ही होगा, लेकिन फिर एक को एक से गुणा करेंगे नौ नहीं आएगा। फिर यहाँ दो लेंगे तो दो दूनी चार हो जाएगा, फिर तीन लेंगे तीन तीन नौ, चार इंटू चार सोलह, छः आ जाएगा, पाँच इंटू पाँच पच्चीस का पाँच और हासिल होगा दो, पाँच एकम पाँच और दो सात ही होगा। फिर ले देखिए छः लेंगे तो यहाँ छः लेने पर ये आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि यहाँ छः लेने पर छः को छः से गुणा करने पर छः छः छंग छत्तीस का छः हासिल लगेंगे तीन, छः को तीन से एक से गुणा करने पर छः एकम छः और तीन नौ हो जाएगा। तो एक ही जगह क्या आएगा, छः आएगा। तो ये भी कह रहा है छः आएगा, तो हाँ ये सत्य है। फिर देखिए संख्या दो एक वाई पाँच, सॉरी ये y की घात नहीं है, ये y के साथ में आएंगे यहाँ पाँच। नौ का गुणज है यदि y का मान तीन है। नौ का गुणज का मतलब होता है नौ के पहाड़े में आने वाली संख्या। तो नौ के पहाड़े में ये संख्या कब आएगी? जब इसमें नौ का भाग पूरा पूरा जाएगा। तो चलिए नौ का इसमें भाग लगा के देखते हैं। और नौ का भाग किस में जाता है? जिन संख्याओं के अंकों के योग में नौ का भाग जाता है। तो देखिए इस संख्या के अंकों का योग किया हमने तो ये दो और एक तीन और पाँच आठ प्लस वाई हो जाएगा। और अंकों का योग अगर नौ से विभाजित है तो वो संख्या भी नौ से विभाजित होगी। तो आठ में हम कितना जोड़े कि इसमें नौ का भाग चला जाए। तो अब आठ में हम क्या जोड़ेंगे? एक, तो ये नौ हो जाएगा और नौ में नौ का भाग जाता है तो y की जगह क्या आएगा? एक। और यहाँ क्या बोल रहा है इस कथन में कि y का मान है जो तीन है, तो ये क्या है? ये कथन असत्य है। फिर देखिए अगला प्रश्न, तेरहवें प्रश्न में दिया है, दिए गए प्रत्येक ठोस के लिए दो दृश्य दिए गए हैं। प्रत्येक ठोस के संगत ऊपर से दृश्य और पार्श्व दृश्य की पहचान कर नीचे दिए गए रिक्त स्थान पर लिखिए। तो क्या करना है आपको बताना है कि ये दृश्य किधर से दिखता है हमें, ये दृश्य किधर से दिखता है हमें। तो देखिए यहाँ ऊपर से देखने पर ये एक बॉक्स और ये दूसरा बॉक्स, ये दो बॉक्स ही दिखेंगे। यहाँ हमें क्या दिखाई दे रहा है? तीन बॉक्स। सामने से देखेंगे हम तो सामने से एक दो तीन और ये चार बॉक्स दिखेंगे। लेकिन हम पार्श्व का मतलब इधर से देखेंगे तो हमें ये दिखेगा एक, तो एक ये दिखेगा और एक ये नीचे वाला दिखेगा। तो कितने दिखेंगे? तीन। तो ये हो जाएगा पार्श्व, मतलब दृश्य किधर से होगा? तो पार्श्व। फिर देखिए ये चार किधर से दिखते हैं, तो आपने देखा ही अभी सामने से देखने पर ये तीनों और ये एक साइड वाला, चारों दिखते हैं तो ये तीनों और ये एक साइड वाला, तो ये सामने से देखने पर ये दूसरे नंबर वाला दृश्य हमें दिखेगा। फिर देखिए निचले में क्या दिया है, दो यहाँ साइड में है और दो यहाँ खड़े हैं, तो ये इसमें क्या दिखेगा कि इधर वाले दो और इधर एक, तो इधर वाले दो और ये इधर वाला एक। हम क्या करेंगे, सामने से देखेंगे, एक हमें ये दिखेगा, एक ये नीचे वाला दो और एक ये दिखेगा, बाकी वाले इनके पीछे रह जाएंगे। तो ये हो जाएगा सामने से, ये सामने से दृश्य में ऐसा दिखेगा। फिर ये दोनों इधर ऊपर की ओर और नीचे की ओर एक, तो देखिए हम ऊपर की ओर से देखेंगे तो एक तो हमें ये दिखेगा, एक इसके साइड वाला ये दिखेगा ऊपर से, तो ये दोनों आसपास में दिखेंगे ऐसे, और फिर ये एक इधर वाला ऊपर से ऐसे दिखेगा। तो ये ऊपर से दृश्य देखने पर ऐसा दिखेगा। तो यहाँ आ जाएगा ऊपर से दृश्य। चलिए अगला चौदहवां प्रश्न दिया है 600 व्यक्तियों पर किए गए सड़क सर्वे के दौरान यातायात नियमों का पालन नहीं करने वालों को वृत्तचित्र में दर्शाया गया है। वृत्तचित्र को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इस वृत्तचित्र के अंदर हमें आंकड़े बताए गए हैं कि क्या कर रहे हैं लोग, ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, तो इनका प्रतिशत दर्शाया गया है हमें। तो देखिए हेलमेट नहीं लगाने वाले 25 प्रतिशत लोग हैं, अधिक भार क्षमता वाले लोग 30 प्रतिशत है, सीट बेल्ट नहीं लगाने वाले 12 प्रतिशत है, ट्रैफिक लाइट का पालन नहीं करने वाले 24 प्रतिशत है और गति सीमा से अधिक तेज वाहन चलाने वाले 9 प्रतिशत दिए हैं। तो अब देखिए इनको आगे हल करते हैं जैसे जैसे प्रश्न पूछे गए उसी तरीके से। तो देखिए पहला प्रश्न है, ट्रैफिक लाइट का पालन न करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो ट्रैफिक लाइट का पालन न करने वाले व्यक्तियों का प्रतिशत, तो देखिए यहाँ हमें प्रतिशत में ही दिए हैं आंकड़े, तो सॉरी यहाँ हमें क्या करनी है, इनकी संख्या ज्ञात करनी है, क्योंकि प्रतिशत में तो हमें ये आंकड़े हैं जो दिए ही गए हैं। तो ट्रैफिक लाइट का 24 प्रतिशत लोग पालन नहीं करते, तो इनको हम क्या करेंगे, इनकी संख्या ज्ञात करेंगे। तो कुल हमें व्यक्तियों की संख्या कितनी दी है यहाँ पर, 600 व्यक्ति। तो देखिए अब हल करते हैं इसको। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, कुल व्यक्ति, तो कुल व्यक्ति बराबर क्या हो जाएगा, 600। फिर ट्रैफिक लाइट का पालन नहीं करने वालों का प्रतिशत क्या है, तो ट्रैफिक लाइट का पालन नहीं करने वालों का प्रतिशत में कितना दिया है, 24 प्रतिशत। हमें इनकी संख्या ज्ञात करनी है तो हमें क्या करना है, 600 का 24 प्रतिशत ज्ञात करना है। तो क्या करेंगे, 600 का 24 प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब होता है बट्टे में 100 लगाना, और प्रतिशत हमें पहले से ज्ञात करना होता है तो गुणे में 100 लगाते हैं, और ये दिया है साथ में तो बट्टे में 100 लगाते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों जीरो से दोनों जीरो कट जाएंगे। अब हम छः इंटू क्या करेंगे, चौबीस, तो छः को चार से गुणा करेंगे तो वापस छः चौक चौबीस का चार हासिल दो, छः दूनी बारह और दो चौदह हो जाएंगे। तो एक सौ चौवालीस व्यक्ति है जो क्या करते हैं, ट्रैफिक लाइट का पालन नहीं करते हैं, ट्रैफिक लाइट के नियम को तोड़ते हैं। फिर देखिए अगला प्रश्न है हमारा, हेलमेट नहीं लगाने वाले व्यक्तियों की संख्या अधिक भार क्षमता वाले वाहन चलाने वाले व्यक्तियों से कितनी अधिक है। तो देखिए हेलमेट नहीं लगाने वालों की संख्या है जो अधिक भार क्षमता वालों से कितनी कम है। तो अब इसमें क्या करेंगे हम, पहले हेलमेट नहीं लगाने वालों की संख्या, तो हेलमेट नहीं लगाने वालों का प्रतिशत, तो हेलमेट नहीं लगाने वाले व्यक्ति, यहाँ से ये क्या है, दूसरे का आंसर है और ये पहले का आंसर है। तो कितने प्रतिशत है हेलमेट नहीं लगाने वाले, पच्चीस प्रतिशत। तो यहाँ आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। फिर है जो क्या करना है, इसका संख्या ज्ञात करनी है, तो क्या करेंगे, छः सौ गुणा पच्चीस बटे सौ, हमें क्या करनी है, छः सौ में से पच्चीस प्रतिशत ज्ञात करना है। तो ये दोनों जीरो से दोनों जीरो गए, अब आ जाएगा छः गुणा पच्चीस बराबर पच्चीस छः एक सौ पचास व्यक्ति। तो ये व्यक्ति आ जाएंगे एक सौ पचास। अब देखिए क्या करना है, अधिक भार क्षमता वाले वाहन चलाने वाले व्यक्ति कि से कितनी कम है, तो अधिक क्षमता वाले कितने हैं, तो अधिक क्षमता वाले तीस प्रतिशत। तो अधिक क्षमता वाले, अधिक भार क्षमता वाले व्यक्ति बराबर कितने दिए हैं, तीस प्रतिशत। अब इसका क्या करेंगे, छः सौ का तीस प्रतिशत ज्ञात करेंगे। छः सौ इंटू तीस बटे क्या हो जाएगा सौ, दोनों जीरो से दोनों जीरो गए, छः गुणा तीस बराबर कितने हो जाएंगे, एक सौ अस्सी व्यक्ति। अब है जो ये हेलमेट वाले व्यक्ति है ना, जो इनसे कितने कम है, तो आपको पता ही है क्या कर लो, सीधे ही घटा लो। तो एक सौ अस्सी में से एक सौ पचास को घटाओ तो हेलमेट नहीं पहनने वाले व्यक्ति है जो क्या है, अधिक भार क्षमता वाले व्यक्तियों से तीस व्यक्ति कम है। तो तीस व्यक्ति कम है जो इन नियमों का उल्लंघन करते हैं हेलमेट वालों का। अब देखिए पंद्रहवा प्रश्न क्या दिया है, तालिका की जांच कीजिए, प्रत्येक आकृति को त्रिभुजों में बांटिए और कोणों का योगफल ज्ञात कीजिए। क्या करना है कि तालिका की जांच कीजिए, फिर प्रत्येक आकृति को त्रिभुजों में काटिए या बांटिए, फिर कोणों का योगफल, इन आकृतियों के कोणों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए क्या दिया है कि ये त्रिभुज है, त्रिभुज में भुजाओं की संख्या कितनी दी है, तीन दी है, और कोणों का योगफल कितना दिया है, एक सौ अस्सी। वापस ये दिया है चतुर्भुज, चतुर्भुज में भुजाओं की संख्या होती है चार, तो क्या कर दिया, दो इंटू एक सौ अस्सी बराबर चार माइनस दो इंटू एक सौ अस्सी, कि चार में से दो घटाया तो कितना आ गया, दो, और दो को एक सौ अस्सी से गुणा करेंगे तो इसके कोणों का योग कितना आ जाएगा, तीन सौ साठ डिग्री। फिर अगले में है पंचभुज। पंचभुज में देखो एक दो तीन, तीन त्रिभुज बन रहे हैं तो तीन को एक सौ अस्सी से गुणा कर दिया, क्योंकि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है। तो तीन इंटू एक सौ अस्सी या क्या कर दो, पाँच में से दो घटाओ तो कितना आ जाएगा तीन, तीन को एक सौ अस्सी से गुणा कर दो तो कितना आ जाएगा पाँच सौ चालीस डिग्री। फिर ये षटभुज दिया, षटभुज में एक दो तीन चार त्रिभुज बन रहे हैं तो इसको चार इंटू एक सौ अस्सी कर दिया, या क्या कर दो छः माइनस दो कर दो, ये क्या है छः माइनस दो है, तो छः माइनस दो इंटू एक सौ अस्सी करेंगे तो भी यही आएगा चार इंटू एक सौ अस्सी बराबर हो जाएगा सात सौ बीस डिग्री। तो यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, एक सूत्र प्राप्त हो रहा है। तो देखिए कौन सा सूत्र प्राप्त हो रहा है, तो ये सूत्र प्राप्त हो रहा है एन माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी कि जितनी भुजाओं की संख्या दी है उसमें से हमें क्या करना है, दो को घटाना है। तो ये एन है जो क्या है, एन बराबर भुजाओं की संख्या, तो यहाँ लिख देंगे हम एन बराबर भुजाओं की संख्या, जितनी भी भुजा दी है उनमें से दो घटाकर एक सौ अस्सी से आप क्या कर लीजिए, गुणा कर लीजिए, तो क्या आ जाएगा, इसके कोणों का योग आ जाएगा। तो देखिए इसमें आगे प्रश्न पूछे गए हैं वो हल करते हैं। देखिए क्या दिया है प्रश्न, खाली जगह दी है कि ऊपर दी गई सारणी के आधार पर निम्न खाली स्थान भरो। तो ऊपर जो सारणी दी है उनको समझकर उसी के आधार पर हमें ये भरने हैं। तो क्या है, यदि बहुभुज में भुजाओं की संख्या सात हो तो इसके कोणों का योगफल ज्ञात करना है। तो बहुभुज में अगर भुजाओं की संख्या कितनी दी हो सात, तो अभी हमने वो सूत्र ज्ञात किया था एन माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री। तो अब यहाँ एन की जगह भुजाओं की संख्या कितनी दी हमें, सात दी है, तो सात माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी करेंगे तो कितना आ जाएगा, सात माइनस दो करने पर पाँच, पाँच को एक सौ अस्सी से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा नौ सौ डिग्री। तो ये नौ सौ डिग्री पर हम क्या करेंगे, राइट का निशान लगा देंगे या नौ सौ डिग्री को खाली जगह में भर देंगे। फिर है अगला, यदि बहुभुज में कोणों का योग एक हज़ार अस्सी डिग्री है तो इसमें भुजाओं की संख्या कितनी होगी, या खाली जगह में भरिए। तो हमें कोणों का योग कितना दिया है एक हज़ार अस्सी, और कोणों का योग ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, एन माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी। तो ये बराबर में हम कोणों का योग रखेंगे बराबर इसको ज्ञात करने का सूत्र। अब एक सौ अस्सी इधर गुणे में ही इधर आएगा तो किसमें हो जाएगा, भाग में हो जाएगा।
तो अब जीरो से जीरो जाएगा, बराबर में क्या रहेगा, एन माइनस दो। अब अठारह का हम भाग लगाएंगे एक सौ आठ में, तो अठारह का भाग एक सौ आठ में जाता है छः बार। फिर ये माइनस का दो इधर आएगा तो किस में हो जाएगा, प्लस में, और छः और दो को जोड़ने पर हमारे भुजाओं की संख्या है जो कितनी आ जाएगी, आठ। तो इस खाली जगह में आ जाएगा आठ। फिर है एन भुजाओं वाले बहुभुज में कोणों का योग होगा। तो एन भुजाओं वाले बहुभुज में क्या होगा, यही सूत्र लिखवाया था मैंने कि भुजाओं की संख्या माइनस दो गुणा एक सौ अस्सी। तो यहाँ क्या हो जाएगा, भुजाओं की संख्या एन दी है तो एन माइनस दो गुणा क्या कर दो, एक सौ अस्सी डिग्री। फिर निचला क्या है कि समबाहुभुज में कम से कम का कोण है जो संभव है। तो कितने डिग्री का कोण संभव हो सकता है समबाहुभुज में, तो सबसे छोटा क्या होता है समबाहुभुज है जो एक समबाहु त्रिभुज होता है। सबसे छोटा क्या होता है, समबाहु त्रिभुज, क्योंकि इससे छोटा बहुभुज होता ही नहीं है। तो समबाहुभुज त्रिभुज में क्या है, समबाहु त्रिभुज में तीनों कोणों का मान कितना होता है, तीनों कोण क्या होते हैं आपस में बराबर, और इन दोनों कोणों का मान कितना होता है, साठ डिग्री। तो सबसे छोटी आकृति त्रिभुज ही है और इसमें छोटे से छोटा कोण कितना हो सकता है, साठ डिग्री, तभी ये तीनों कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, बहुभुज में कम से कम साठ डिग्री का कोण ही संभव है। तो देखिए अगला हम क्या करेंगे, अगला प्रश्न सोलह से पच्चीस तक हम अगले भाग में पढ़ेंगे। तब तक के लिए इसको रिवीजन कीजिए।